हेलो फ्रेंड, पिछले वीडियो में हमने दिखाए थे सैमसंग गैलेक्सी tab A9 प्लस में मल्टीटास्किंग सपोर्ट करता है कि नहीं करता है और गूगल मैप में जूम होता है कि नहीं होता है। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किए थे कि सर एक वीडियो बनाइए, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का क्वेश्चन है कि इसमें मल्टीटास्किंग सपोर्ट करता है कि नहीं करता है। तो पिछले वीडियो में हमने दिखाए थे कि सर मल्टीटास्किंग और गूगल मैप में जूम दोनों फीचर्स सही से काम कर रहा है। और इस वीडियो में हम दिखाएंगे trading के रिगार्डिंग। मेरा एक व्यूअर ने और एक कमेंट किया है कि सर इस tab में मल्टी मल्टीटास्किंग के साथ साथ trading में मल्टी चार्ट सपोर्ट करता है कि नहीं करता है, सर प्लीज़ एक वीडियो बना के हमें दिखाइए। तो उसके लिए चलिए हमने ये वीडियो बनाया। तो चलिए हम देखते हैं कि सैमसंग गैलेक्सी tab tab A9 प्लस में मल्टी चार्ट सपोर्ट करता है कि नहीं करता है, और अगर सपोर्ट करता है तो उसको कैसे आप एक्टिवेट करेंगे, कैसे इसको आप यूज़ में लेंगे। तो सबसे पहले प्ले स्टोर से मैंने एक trading ऐप डाउनलोड किया तो आपको दिखाने के लिए। तो trading के रिगार्डिंग हमारा ज़्यादा नॉलेज नहीं है, फिर भी हम दिखाने की कोशिश की है। तो सबसे पहले हम इस डेमोन्स्ट्रेशन दिख, दिखाने के लिए आपको हम ऐप में ले चलते हैं। तो फ़िलहाल मैं ग्रो ऐप का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो मैं ग्रो ऐप को आपके सामने ओपन कर लिया। तो यहाँ पे पिन मांगा जा रहा है। तो फ्रेंड आप जब इस tab में ग्रो ऐप को ऐप ओपन करेंगे तो थोड़ा सा पोर्ट्रेट व्यू में आएगा, तो बाद में आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। तो फ़िलहाल हम इसको जो पिन है हम पिन देके इसको लॉगिन कर रहे हैं। तो फ्रेंड आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। तो हम कोई भी एक ट्रेड उठा लेते हैं। तो हम निफ्टी फिफ्टी में चले जाते हैं। तो निफ्टी फिफ्टी में जाने के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा जो व्यू है वो थोड़ा सा लाइन में है। तो लाइन को हम सबसे पहले इसको हम फुल व्यू में ले लेते हैं। तो फ्रेंड आप देख पा रहे हैं हमारा जो पेज है वो लोड होके कुछ इस तरह से आपको दिख जाएगा। और इसका जो पैटर्न है लाइन से डायरेक्टली आप कैंडल में ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो चुका है। तो आप जैसे कि लॉगिन होने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इस चार्ट को यहाँ पे फाइव मिनट और वन मिनट के सेट है और यहाँ पे ऑटो मोड पे आपको सेट है। तो उसके बाद हम कुछ इस टूल के बारे में दिखा देते हैं। अगर इस tab में आप ट्रेडिंग के लिए ओपन करेंगे तो उसका टूल किस तरह से दिखेगा और कौन सा कौन सा टूल आपको दिया जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चले जाते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे bar, candle, hollow candle, column, line, इतने सारे टूल, मतलब आप किस तरीके से उस आप चार्ट को चार्ट को देखेंगे। तो जैसे कॉलम में लेंगे तो कुछ इस तरह से आपको दिख जाएगा। फिर इसी तरीके से आप इसको अपने हिसाब से हाई हाई लो पे भी सेट करके आप देख सकते हैं। मतलब यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है। तो फ़िलहाल मैं कैंडल पे इसको रख रहा हूँ और इंडिकेशन में देखते हैं। तो इंडिकेशन में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कितने सारे ऑप्शन दिया गया है। Accumulation, distribution, accumulative swing index, तो सारे ऑप्शन को आप इसी तरीके से देखिए एक एक करके ऑन कर सकते हैं। ठीक है, आप जिस जिस इंडिकेशन में आप देख पाएंगे तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दो तीन हमारा चार्ट ओपन हो चुका है, इंडिकेशन ओपन हो चुका है। तो आप इस चार्ट को क्लोज़ भी कर सकते हैं, बस इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो आप देख पा रहे हैं इस, ये क्लोज़ कर लिए हमने। तो उसके बाद फ्रेंड, उसके बाद यहाँ पे एक पेंसिल का ऑप्शन दिया गया, गया है। तो इसको आप ऑन ऑफ करके इसके हिसाब से आप बहुत सारे ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं। लाइन ड्रॉ कर, लाइन ड्रॉ, एरो, टेक्स्ट या तो कोई भी पैटर्न आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो फ़िलहाल हमारा जो मेन मकसद है कि इस tab में आप मल्टी चार्ट ओपन कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो मल्टी चार्ट ओपन करने के लिए सबसे पहले इस व्यू को आपको पॉपअप व्यू में रखना है। तो पॉपअप व्यू में रखने के लिए आपको डायरेक्टली यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक इंडिकेशन, यहाँ पे एक लाइन है, तो उसके ऊपर हम क्लिक कर लेते हैं। मतलब इसको हम पॉपअप व्यू में ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको स्प्लिट में नहीं ले रहे, पॉपअप व्यू में लेने के लिए हम यहाँ मिडिल वाला ऑप्शन यूज़ कर रहे हैं। तो आप देख पा रहे हैं जब भी हम पॉपअप व्यू में लेने के लिए इसको क्लिक किया तो तुरंत हमारा यहाँ पे राइट साइड के कॉर्नर में एक हम आपको मार्किंग करके दिखा देते हैं। तो आप देख पा रहे हैं राइट साइड के ऊपर में कॉर्नर में एक बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है फ्रेंड, तो आप देख लिया। तो इसको हम ऑफ कर लेते हैं। तो उसके बाद अगर आप चाह रहे हैं कि यहाँ पे मल्टीपल चार्ट आपको यहाँ पे चाहिए तो इस बॉक्स के ऊपर डायरेक्टली आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपको चार्ट के रिगार्डिंग बहुत सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम पहले वर्टिकली दो हिस्से में डिवाइड करके दो चार्ट ले लेते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर डबल चार्ट हमारा आ गया है। तो उसके बाद हम चाहते हैं कि हॉरिजॉन्टली दो चार्ट लेंगे तो आप ये भी ले सकते हैं। उसके बाद आप और भी बहुत काफ़ी तरह का पैटर्न आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो फ़िलहाल फिर हम चार फोर्थ व्यू में ले रहे हैं, मतलब क्वाड व्यू में ले रहे हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं चारों चार्ट एक साथ हमारा ओपन है। तो हम चाहे तो इसको अलग-अलग तरीके से, चलिए मैक्सिमम कितना व्यू तक आ रहा है आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। मैक्सिमम हम यहाँ पे एट ले ले रहे हैं, ठीक है, दिखाने के लिए। तो ये आप देख पा रहे हैं निफ्टी फिफ्टी का एक मिनट के रिगार्डिंग यहाँ पे छः चार्ट हमारा अवेलेबल है। तो छः चार्ट सेम है, तो अपने हिसाब से आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो मान लीजिए हमारा पहला वाला चार्ट एक मिनट के जगह पे हम तीन मिनट पे सेट करते हैं। तो तीन मिनट का व्यू आप देख पा रहे हैं कितना है। तो हम इस चार्ट को हम पाँच मिनट में सेट करते हैं। इसको हमने पाँच मिनट में सेट किया, इसमें हमको एक मिनट पे रखना है। तो ये नीचे वाला इसको हिस्से को हम थर्टी मिनट के रिगार्डिंग इसको सेट करते हैं। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सारी चार्ट, यहाँ पे चार आवर का चार्ट हम ले रहे हैं। और लास्ट में आपको मैं वन डे का चार्ट आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हमारा ऑटो चार्ट, मतलब छः चार्ट अच्छे तरीके से काम कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी चार्ट को आप चाहे तो तुरंत इसको राइट साइड के नीचे आप देख पा रहे हो सिंगल व्यू में, मतलब इसको आप चाहे तो तुरंत इसको कोई किसी एक चार्ट को तीन मिनट का जो इंटरवल वाला चार्ट है हम उसको तुरंत यहाँ पे ऑन कर पा रहे हैं। तो फिर से हम इसको मिनिमाइज़ कर देते हैं। तो ये तो हो गया हमारा निफ्टी फिफ्टी का सेम चार्ट है। आप चाहे तो दूसरा कोई शेयर का चार्ट आप यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। चलिए हम पहला वाला इस यहाँ पे हम दूसरे कोई शेयर ले लेते हैं। तो हम यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी से बैक चले जाते हैं। मान लीजिए टाटा स्टील का हमारे शेयर देखना है तो हम इसमें तुरंत क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम मिनी मैक्सिमाइज पे क्लिक करते हैं। तो कुछ सेकंड के अंतर आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं फ्रेंड, यहाँ पे हमारा तीन मिनट का, हम थर्टी मिनट का टाटा स्टील का शेयर ले लेते हैं। तो यहाँ पे टाटा स्टील, यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी पाँच मिनट का, एक मिनट का। तो इसी तरीके से आप जितने चाहे आप tab यहाँ पे ले सकते हैं। मैक्सिमम आठ यहाँ पे सपोर्ट करेगा। तो हम आपको आठ चार्ट को भी दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे मल्टी चार्ट यहाँ पे बिल्कुल सपोर्ट कर रहा है फ्रेंड। आप अपने हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा फ्रेंड। और इस tab के रिगार्डिंग अगर आपका कोई क्वेरी है आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो जैसे कि इस वीडियो का बनाने का एक मकसद है, हमारा एक व्यूअर पिछले एक वीडियो में हमें कमेंट किए थे, तो उसको हमने प्रॉमिस किया था कि इसके रिगार्डिंग हम एक वीडियो ज़रूर बना देंगे। तो फ्रेंड आप देख पा रहे हैं कितना अच्छी तरीके से ये काम कर रहा है। तो फ़िलहाल हम सिंगल व्यू में इसको ले रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तो तब तक के लिए धन्यवाद।